हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो संयुक्त प्रवेश परीक्षा हुई थी उसमें काउंसलिंग प्रक्रिया भी चल रही है। तो बहुत सारे दोस्त काउंसलिंग करवा लिए हैं, अब polytechnic नहीं करना चाहते, वो अपनी सीट को विड्रॉ करना चाहते हैं। तो उसके लिए प्रोसेस क्या है, तो इस वीडियो में आपको मैं वो बताऊंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शुरू करते हैं वीडियो। तो चलिए नोटिफिकेशन में हम देख लेते हैं क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि विड्रॉ फ्रॉम काउंसलिंग प्रोसेस। अगर कोई स्टूडेंट है 2021-22 में काउंसलिंग के माध्यम से जो उसको स्कूल या जो ट्रेड मिला है उसमें अध्ययन नहीं करना चाहता, तो जो स्टूडेंट है काउंसलिंग के प्रथम से तृतीय चरण के मध्य दिनांक 17/9/2021 से 26/9/2021 तक जो स्टूडेंट को स्कूल और जो ट्रेड मिला था उसको छोड़कर जितना भी जमा संपूर्ण शुल्क यानी सिक्योरिटी मनी जिसमें है और संस्था शुल्क, तो जैसे तीन हज़ार रुपये सिक्योरिटी लगा था और, और आठ हज़ार रुपये जो फीस है, अगर इतनी दोनों जमा कर दी गई है तो इसको आप वापस ले सकते हैं। इस विकल्प का चयन करने के बाद जो स्टूडेंट है इस शैक्षिक सत्र में प्रवेश लेने से पूर्णतः वंचित होगा और किसी भी दशा में काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल ना हो सकेगा। अतः उचित होगा कि अभ्यर्थी इस विकल्प के चयन से भली भांति विचार करते हुए निर्णय लें। तो देखिए, अगर आप 2021 अभी चल रहा है, अगर आप इसमें एडमिशन नहीं लेते हैं, अपना सीट विड्रॉ करते हैं, तो आप 2022 में भी polytechnic का फॉर्म जो है उसमें आप काउंसलिंग के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो आप ध्यानपूर्वक इसको अपने मन में बिठा लें, आपको आगे क्या करना है, और फीस आपकी वापस हो जाएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है शुल्क की जो वापसी होगी जो स्टूडेंट होगा उसके बैंक के खाते में की जाएगी और किसी दूसरे के खाते में शुल्क वापसी संभव नहीं है। अभ्यर्थी अपने लॉगिन से withdraw from counselling process link पर जाकर अपना जो स्वयं का बैंक विवरण, खाता संख्या, आईएफएससी कोड, बैंक का नाम, शाखा का नाम भरेंगे और धनराशि जो होगी इसी खाते में आ जाएगी। और शुल्क जो वापस आएगा वो आपका सात से तीस दिन के अंदर इसमें समय लग, लग सकता है टोटल। तो ये था फ्रेंड्स वीडियो। काफ़ी लोग मेरे पास मैसेज कर रहे थे कि सर फीस कैसे वापस होगी, तो मैंने आपको ये कंप्लीट बता दिया है। आप सोच समझ के बहुत एकदम अच्छे से देख लीजिए, आपको फीस यहीं से वापस होगी। आपको सिंपल सा जो UP JEE polytechnic का वेबसाइट है उस पर जाके आपको विड्रॉ फ्रॉम काउंसलिंग प्रोसेस पे जाके क्लिक कर देना होगा। वहाँ आप अंदर डिटेल सारी भर देंगे और आपका पैसा वापस हो जाएगा। तो ये था वीडियो। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।